नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SBmedicine में। आज अपन बात करने वाले हैं sitara m tablet के बारे में। sitara m tablet को इंटास फार्मास्यूटिकल्स बनाता है, जिसकी जो प्राइस है वो है एक सौ पैंतालीस रुपए पर स्ट्रिप। ये दस tablet की स्ट्रिप होती है, जिसमें जो कंटेंट अलग है वो है sitagliptin सौ एम जी और metformin होता है इसमें पांच सौ एम जी। ये इसकी दो अलग अलग रेंज होती है, मतलब इसमें sitagliptin सौ एम जी की जगह पचास एम जी भी आती है एक tablet, और उसमें metformin पांच सौ एम जी होता है। और जो अपन आज अपन बात कर रहे हैं उसमें sitagliptin सौ एम जी है। इस tablet का यूज आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ये tablet आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। sitara m tablet एक एंटी डायबिटिक medicine है, जिसे टाइप टू डायबिटीज मेलिटस यानी हाई ब्लड शुगर के इलाज में यूज किया जाता है। इस tablet में होने वाला sitagliptin एक डी पी पी फोर यानी डाइपेप्टिडाइल पेप्टिडेज फोर इनहिबिटर है, जो खाने के बाद इंसुलिन प्रोडक्शन के लेवल को बढ़ाने में हेल्प करता है और शरीर द्वारा बनाई जाने वाली शुगर की मात्रा को कम करता है। और metformin एक बिगुआनाइड है, जो लीवर में ग्लूकोज के प्रोडक्शन को कम करके आपके इंटेस्टाइन से ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को डिले करता है। डायबिटीज का बहुत ज्यादा लेवल मतलब हाई हो जाने या फिर समय पर इसका इलाज ना कराने की वजह से आपको किडनी से रिलेटेड समस्याएं हो सकती हैं, स्ट्रोक या हार्ट की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और अंधापन जैसी समस्याएं आपको नजर आ सकती हैं। तो भविष्य में आपको ऐसी समस्याएं ना हो, उनसे बचने में ये tablet आपको काफी ज्यादा फायदे दिलाती हैं, काफी ज्यादा असरदार हैं। इस टाइम आप थोड़ा ध्यान रखें कि आप रोजाना एक्सरसाइज करें और हेल्दी डाइट लें। जिन जिन चीजों से आपका शुगर लेवल बढ़ेगा उन चीजों को आप अवॉइड करें। सावधानी में इतना ही कहूंगा कि अगर आपको लीवर या किडनी डिसीज है, आपको हार्ट डिसीज है या पेनक्रियाज से संबंधित कोई भी समस्या है, या फिर आप प्रेग्नेंट लेडी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तो ऐसी सभी कंडीशंस में इसका यूज करने से पहले आप डॉक्टर्स को अपनी कंडीशंस के बारे में जरूर बताएं। और अगर आप अल्कोहल यूज करते हैं यानी आप शराब पीते हैं, तो इस tablet के यूज के समय आपको शराब को और यानी अल्कोहल को आपको अवॉइड करना है। अगर आप पहले से कई तरह की एंटी डायबिटिक medicine ले चुके हैं या फिर इसी तरह की जो medicine है उसमें कम मात्रा यानी पचास एम जी वाली आपने tablet यूज की है और आपको कोई ज्यादा फायदा नहीं हुआ है, तब ऐसे में आप इस tablet का यूज करके आराम पा सकते हो। बात करें इस tablet के डोज के बारे में, तो इसे एक tablet दिन में एक बार भोजन से पहले आपको लेने की कहा जाता है। पर अगर बहुत ज्यादा आपकी कंडीशन खराब है तो ऐसे में डॉक्टर्स आपको इसे दिन में दो बार भी आपको लेने की कह सकते हैं। तो बेटर यह रहेगा कि जितना और जैसे आपको डॉक्टर ने एडवाइस किए हैं वैसे आप इसका यूज कर लें। ये पेशेंट की जो कंडीशन है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब जान लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो है नोजिया या वोमिटिंग होना, हाइपोग्लाइसीमिया यानी आपकी ब्लड ग्लूकोज लेवल का कम हो जाना, आपको भूख की कमी होना और आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के ऊपरी भाग में इन्फेक्शन हो सकता है। वैसे साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लिए हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर आपको इनके अलावा भी कोई अदर कंडीशन क्रिएट होती हैं या फिर यही साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक बने रहते हैं, तब ऐसे में आप इस tablet का यूज बंद करके अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो लाइक करें, Comment करें, Share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thankyou.